Good morning, dear students. As we were talking about the sources of ancient Indian history from the cultural point of view, today we shall cover the secular sources. धर्मनिरपेक्ष स्रोत है। धर्मनिरपेक्ष स्रोत में सबसे पहले बात करते हैं मौर्यकालीन महत्वपूर्ण पुस्तक अर्थशास्त्र, जिसकी रचना कौटिल्य ने की थी। अर्थशास्त्र में यद्यपि मौर्यकालीन राजनीति और एडमिनिस्ट्रेशन के विषय में महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त होती है, लेकिन इस ग्रंथ में मौर्यकालीन संस्कृति, समाज, अर्थव्यवस्था, वाणिज्य, व्यापार आदि की भी महत्वपूर्ण जानकारियाँ उपलब्ध हैं। यह इसलिए भी प्रमाणिक मानी जाती है क्योंकि इसकी रचना मौर्यकालीन मंत्री जो है वो कौटिल्य ने की थी। नेक्स्ट है राजतरंगिणी। राजतरंगिणी की रचना 1148 से ग्यारह सौ इक्यावन के मध्य कश्मीर के प्रसिद्ध विद्वान कल्हण ने की थी और यह कश्मीर का प्रथम प्रमाणिक ऐतिहासिक ग्रंथ माना जाता है। इसमें कश्मीर के इतिहास के अतिरिक्त तत्कालीन सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक, सांस्कृतिक और धार्मिक विषय पर भी महत्वपूर्ण जानकारी उपलब्ध हैं। यह कश्मीर की संस्कृति को लेकर के एक महत्वपूर्ण दस्तावेज माना जाता है। नेक्स्ट है पृथ्वीराज रासो। इसकी रचना पृथ्वीराज तृतीय के राजदरबारी चंद्रबरदाई ने की थी और इसमें विशेष रूप से राजपूतकालीन जो संस्कृति है उसका पुट है या उसको सम्मिलित किया गया है। राजपूतकालीन जो संस्कृति है आठवीं शताब्दी के पश्चात बारहवीं शताब्दी तक जो यहाँ पर राजपूत कालीन जो संस्कृति थी उसका उल्लेख इसमें किया गया है। इसकी महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त होती है। नेक्स्ट है पृथ्वीराज विजय। इसकी रचना कश्मीर के प्रसिद्ध विद्वान जैनक ने की थी और इसमें पृथ्वीराज चौहान की महत्वपूर्ण विजयों का उल्लेख के अतिरिक्त जो राजपूत कालीन संस्कृति है, समाज है, अर्थव्यवस्था है, उसकी भी महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त होती है। नेक्स्ट है नीतिसार। इसकी रचना कामंदक ने की थी और जिस प्रकार मौर्यकालीन ग्रंथ अर्थशास्त्र महत्वपूर्ण है, उसी प्रकार गुप्तकालीन नीतिसार जो पुस्तक है वो महत्वपूर्ण मानी जाती है। इसमें गुप्तकालीन राजनीति, सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक का विस्तृत विवरण जो है वो दिया गया है। गुप्त काल में समाज में, संस्कृति में जो महत्वपूर्ण नियमों का प्रचलन था, रीति रिवाजों का प्रचलन था, ट्रेडिशंस का जो प्रचलन था, उसका उल्लेख इसमें दिया गया है। नेक्स्ट है मतविलास प्रहसन।
मतविलास प्रहसन जो पुस्तक है, इसकी रचना पल्लव नरेश महेंद्र विक्रम ने की थी सातवीं शताब्दी में, और इससे पल्लवकालीन जो स्थापत्य कला है, साथ में जो पल्लवों की महत्वपूर्ण विजय है उसका भी उल्लेख किया गया है। नेक्स्ट है गोदाबाहो। यह प्राकृत भाषा में लिखा पहला प्रमाणिक ग्रंथ है और इसकी रचना वाक्पति राज मुंज ने की थी। कनौज नरेश जो यशोवर्मन है उसकी महत्वपूर्ण उपलब्धियां और साथ में कनौज की सांस्कृतिक जो झलक है इस पुस्तक में प्राप्त होती है। नेक्स्ट है विक्रमादेव चरित्र। विक्रमादेव चरित्र जो पुस्तक है इसकी रचना विशेष रूप से 1089 से 1173 के मध्य का जो इतिहास है उसकी झलक मिलती है और हेमचंद्र ने इसकी रचना की थी। यह 20 खंडों में विभाजित पुस्तक है और चालुक्य वंशीय जो शासक थे उनके विषय में और इसके साथ साथ जो चालुक्यों के संस्कृति थी, समाज था, उसके विषय में भी जानकारी प्राप्त इस पुस्तक से होती है। नेक्स्ट है जो मृच्छकटिकम है, ये गुप्तकालीन महत्वपूर्ण पुस्तक है जिसकी रचना शूद्रक ने की थी। इसमें गुप्तकालीन समाज का महत्वपूर्ण विवरण दिया गया है। मृच्छकटिकम का मतलब है जो मिट्टी के खिलौने हैं उससे लिया गया है और गुप्तकालीन जो समाज का मार्मिक चित्रण है वो इस पुस्तक के अंदर दिया गया है। नेक्स्ट है स्वप्न वासवदत्ता। इस पुस्तक की रचना भाष ने की थी, स्वप्न वासवदत्ता, और इसमें महत्वपूर्ण जो जानकारी है वो वत्सराज उदयन तथा चंड प्रद्योत के संबंधों को लेकर के दी गई है। तीसरी शताब्दी की ये महत्वपूर्ण पुस्तक है और उस समय की जो समाज संस्कृति का परिदृश्य था उसका विवरण दिया गया है। हर्षचरित बाणभट्ट द्वारा रचित पुस्तक है और इसमें वर्धन वंश के महत्वपूर्ण शासक हर्ष की उपलब्धियों का और तत्कालीन जो धार्मिक, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक परिदृश्य था उसका भी विवरण इस पुस्तक से मिलता है। बाणभट्ट ने कादम्बरी नामक पुस्तक भी लिखी, उससे भी तत्कालीन समाज के विषय में महत्वपूर्ण प्रकाश प्राप्त होता है। नेक्स्ट है कुमारपाल चरित्र। कुमारपाल चरित्र की रचना बिल्हण ने की थी और यह ग्यारहवीं शताब्दी की महत्वपूर्ण पुस्तक मानी जाती है। इसमें चालुक्य राजवंशों के साथ साथ जो तत्कालीन सामाजिक, सांस्कृतिक, आर्थिक जो परिदृश्य था उसके विषय में भी महत्वपूर्ण प्रकाश इस पुस्तक से प्राप्त होता है। नेक्स्ट है अवंती सुंदरी कथा। अवंती सुंदरी कथा बहुत महत्वपूर्ण पुस्तक जो मानी जाती है इस दृश्य से, क्योंकि इस पुस्तक की रचना दांडिन ने की थी और पल्लव इतिहास की जानकारी इससे मिलती है। दांडिन महत्वपूर्ण इतिहासकार और विद्वान रहा पल्लवों के समय में। उसने दक्षिण भारत और पल्लवों के विषय में कई महत्वपूर्ण पुस्तकें लिखी थी। नेक्स्ट है संगम लाइट लिटरेचर। संगम लिटरेचर की अगर हम बात करें तो चेर, चोल, पांड्य ये तीन महत्वपूर्ण वंश थे जिन के विषय में संगम लिटरेचर से जानकारी प्राप्त होती है। तमिल भाषा में लिखा गया ये महत्वपूर्ण जो लिटरेचर हैं वो संगमकालीन राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक, धार्मिक परिदृश्य का सटीक विवरण देता है। यद्यपि विभिन्न संगमों के आयोजन को लेकर के इतिहासकारों में मतभेद हैं, लेकिन जो उपलब्ध साहित्य है संगम काल का, उन साहित्य से महत्वपूर्ण जो जानकारी प्राप्त होती है वो आज ऐतिहासिक दृष्टि से उत्तम है। संगम काल की अगर महत्वपूर्ण पुस्तकों का कुछ उल्लेख हम यहाँ पर करें तो आप इसमें अटूटोगाई है, पाटू पाटू है, पदिनेन किलका नाकू है, मणि मेखलाई है, जीवका चिंतामणि है, मदुरई कांची है और इसके अतिरिक्त शिलापादीकरण है, टोलका पियाम है। ये महत्वपूर्ण ग्रंथ है जिसमें कि कुछ व्याकरण के, तमिल व्याकरण के जो ग्रंथ हैं वो भी उपलब्ध हैं। ये संगमकालीन संस्कृति का विवरण प्रस्तुत करते हैं। कालिदास के जो महत्वपूर्ण रचनाएं हैं जिसमें कि चाहे आपके पास वो काव्य रहा हो या आपके पास जो है वो पद्य रचनाएं रही हो, इनसे भी जो विशेष करके भारतीय संस्कृति की झलक, कालिदास के समकालीन जो संस्कृति थी उसकी झलक जो है प्राप्त होती है। चाहे ऋतु संहार है, मेघदूत है, जिसमें कि विशेष करके कविताओं के माध्यम से भारतीय संस्कृति की झलक को प्रदर्शित किया गया हो, या इसके अतिरिक्त कालिदास की जो अभिज्ञान शकुंतलम है या अन्य जो पुस्तकें कालिदास की रही है, वो पुस्तकें महत्वपूर्ण मानी जा सकती हैं भारतीय संस्कृति की दृष्टि से। भारतीय संस्कृति को उसमें विस्तार से जो है वो प्रदर्शित किया गया है। नेक्स्ट है वात्स्यायन की जो महत्वपूर्ण पुस्तक कामसूत्र हैं, यह भी भारतीय संस्कृति का एक अभिन्न संस्कृति का एक अभिन्न अंग के रूप में इस पुस्तक को भी माना जा सकता है, क्योंकि इसमें भारतीय संस्कृति में जो विचारों का खुलापन है उसकी एक झलक जो है देखने को मिलती है। नेक्स्ट है वसंत विलास, ये भी एक महत्वपूर्ण पुस्तक है बालचंद्र द्वारा रचित, जिसमें यह चौदह सर्गों में विभक्त है और इसमें विशेष करके जो चालुक्य वंश है, चालुक्य वंश के जो उदार कार्य हैं उसका विवरण इस पुस्तक से मिलता है। तो ये महत्वपूर्ण पुस्तक जो है वो तत्कालीन समय की है, जिससे कि भारतीय समाज और संस्कृति के विषय में महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त होती है। डियर रीडर्स, यहाँ इन पुस्तक का संक्षिप्त में विवरण मैं इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि हम इसको एक सोर्सेज के रूप में जो है वो यहाँ एनालाइजेशन कर रहे हैं। विस्तार से हम इसका एनालाइजेशन पहले जब प्राचीन भारतीय इतिहास के स्रोत हमने प्रथम वर्ष में पढ़े थे तो उसमें इसका हम विस्तृत विवरण जो है वो देख चुके हैं, विस्तृत विवरण प्राप्त कर चुके हैं। लेकिन यहाँ हम इसको सिर्फ एक सांस्कृतिक दृष्टि से भारतीय इतिहास का एक अवलोकन कर रहे हैं कि कौन से ऐसे महत्वपूर्ण दस्तावेज हैं, कौन सी ऐसी महत्वपूर्ण पुस्तकें हैं जिनसे भारतीय संस्कृति की जानकारी प्राप्त होती है। नेक्स्ट जो अगला इसमें महत्वपूर्ण टॉपिक है जो संक्षिप्त में हमने कवर करना है वो है फॉरेन अकाउंट्स। विदेशियों के जो वृत्तांत हैं इसमें ग्रीक राइटर्स हैं, रोमन राइटर्स हैं, चाइनीज राइटर्स हैं, अरब राइटर्स हैं और पर्शियन राइटर्स हैं। ये आप पहले भी इनके विषय में विस्तृत जानकारी प्राप्त कर चुके हैं, लेकिन फिर भी आपको संक्षिप्त में यहाँ इन राइटर्स का उल्लेख करना जो है वो महत्वपूर्ण है, क्योंकि आप यह एग्जाम में इस चीज़ का उल्लेख कर सके कि कौन से ऐसे ग्रीक राइटर्स थे जिनसे भारतीय समाज, संस्कृति और इतिहास के विषय में जानकारी प्राप्त होती है। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं ग्रीक राइटर्स की, तो सबसे पहला नाम आप उसमें उल्लेखित कर सकते हैं स्काइलैक्स का। उसके बाद टेरियस है, हेरोडोटस है, नियार्कस है, अनासिक्रिटस है, अरिस्टोवेलुस है, ये महत्वपूर्ण है। मैगस्थनीज हैं जो कि सेल्यूकस निकेटर का राजदूत बनकर के यहाँ आया था और मैगस्थनीज ने इंडिका नामक पुस्तक जो वो लिखी थी। डायमेकेसस है और डायनोसियस है, ये महत्वपूर्ण विद्वान हैं जिन्होंने अपने ग्रंथों में भारतीय समाज, संस्कृति, इतिहास, भूगोल आदि की जानकारी विस्तार से प्रदान की है। रोमन राइटर्स की अगर हम बात करें तो प्लिनी द एल्डर्स महत्वपूर्ण जो है वो राइटर रहा है, जिसने कि अपनी जो पुस्तक है नेचुरल हिस्टोरिका, उसमें पहली शताब्दी ईस्वी पूर्व भारत के जो भौगोलिक स्थिति है, भारत की जो सामाजिक स्थिति है, उसका विवरण दिया है। स्ट्रेबो, जिसकी महत्वपूर्ण पुस्तक ज्योग्राफिया है, उसका भी रोमन इतिहासकारों में महत्वपूर्ण नाम है, जो कि भारतीय इतिहास के संदर्भ में महत्वपूर्ण जानकारी प्रदान करते हैं। एक महत्वपूर्ण पुस्तक जो रोमन राइटर्स की है, Periplus of the Erythraean Sea, जिसका जो राइटर हैं वो एनोनिमस हैं, अभी तक पता नहीं चल पाया है कि किसने इस पुस्तक को लिखी है। वो भारतीय जो बंदरगाहों से व्यापार होता था, व्यापार के माध्यम से जो भारतीय संस्कृति की झलक प्राप्त होती है, उसका उल्लेख हमें प्राप्त होता है। उसके पश्चात आप प्लूटार्क हैं, वो भी रोमन राइटर्स था, उसने भी महत्वपूर्ण जानकारी प्रदान की है भारतीय इतिहास के संदर्भ में। चाइनीज राइटर की अगर हम बात करें तो शुमाचीन पहला चाइनीज विद्वान था जिसने कि भारतीय इतिहास के संदर्भ में या भारत के संदर्भ में कुछ जानकारी प्रदान की थी। उसके पश्चात फाहियान हैं जो कि 405 से 411 ईस्वी के मध्य जो है वो चंद्रगुप्त द्वितीय के समय में भारत में रहा था और फोकू की नामक महत्वपूर्ण पुस्तक लिखी थी। ह्यून सांग हैं जो कि हर्षवर्धन के समय में यहाँ पर छह सौ उनतीस से छह सौ चौवालीस ईस्वी तक रहा था। उसने सीकू की नामक पुस्तक में भारतीय समाज का विस्तृत से जो है चित्रण किया है। इसके अतिरिक्त इत सिंह है, 675 से छह सौ पचासी ईस्वी तक जो है भारत का भ्रमण किया था। नालंदा विश्वविद्यालय, विक्रमशिला विश्वविद्यालय और भारतीय वेशभूषा खान पान के विषय में महत्वपूर्ण जानकारी इस पुस्तक में जो दी गई है, जो इत सिंह ने लिखी है। मातवान लिन है और चाऊ जू कुआ है, ये अन्य इतिहासकार है चीन के जिन्होंने भारतीय संदर्भ में महत्वपूर्ण जानकारी प्रदान की है। डॉक्टर तारानाथ का उल्लेख भी आप कर सकते हैं, यद्यपि यह जो है वो बहुत बाद में विशेष करके हम कह सकते हैं कि इन्होंने बहुत लेटर स्टेज में जो है वो भारतीय इतिहास का उल्लेख किया है। बौद्ध धर्म के इतिहास का विशेष करके उन्होंने अध्ययन किया और कांग्यूर और तांग्यूर नामक जो ग्रंथ है उनका संकलन करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। और जहाँ तक अरब राइटर्स हैं, अरब राइटर्स की अगर हम बात करते हैं तो अरब राइटर्स में अल मसूदी का नाम आपने सुना है और अल बरूनी का नाम भी आपने सुना है, सुलेमान का नाम आपने सुना है। और ये महत्वपूर्ण राइटर्स थे जिन्होंने कि समय समय पर भारत का भ्रमण किया। भारत के भ्रमण के साथ साथ यहाँ पर जो तत्कालीन उन्हें सामाजिक स्थिति, राजनीतिक स्थिति, आर्थिक स्थिति समझ आई, उसका विवरण अपने अकाउंट्स में उन्होंने दिया। यद्यपि यह कहना आ, बिल्कुल शत प्रतिशत सही नहीं होगा कि उनके द्वारा दी गई जानकारी सही चित्रण हंड्रेड परसेंट उस समय का करता हो, लेकिन यह हमारे लिए एक स्रोत के रूप में है जिसका अगर हम अवलोकन करें या इम्पार्शियल तरीके से उसका अध्ययन करें तो भारतीय जो संस्कृति समाज है उसका चित्रण हमें प्राप्त हो सकता है। जो पर्शियन राइटर से, पर्शियन राइटर में फिरदौसी का नाम आपने सुना होगा, जिसने शाहनामा नामक पुस्तक लिखी थी, मिनास शिराज है जिसका कि मैं पहले भी जिक्र कर चुका हूँ, तबक़त नासिरी नामक पुस्तक लिखी थी, जियाउद्दीन बर्नी है जिसने की तारीख है फिरोज शाही नामक पुस्तक लिखी थी। ये राइटर्स थे जिनके माध्यम से भारतीय संस्कृति का चित्रण जो है वो प्राप्त होता है। So this is all about this topic. Now today we shall wind up with this topic. Next time we shall cover up the archaeological sources from the historical point of view and from the cultural point of view. So have a good day, have a good time. Thank you.